अस्सलाम hello everyone, welcome to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ लड्डू की रेसिपी, rajgira Ladoo की रेसिपी। तो बहुत ही अच्छी रेसिपी है, आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो ये मैंने पाव किलो गुड़ ले लिया है, यानी 250 ग्राम गुड़ लिया था मैंने, इसको क्रश करके ले लिया है। और ये rajgira है, ये मैंने सादा वाला लिया है, रेडी नहीं है, हमको इसको अभी रेडी करना है। तो सबसे पहले हम एक कढ़ाई गरम कर लेंगे और उसमें थोड़ा-थोड़ा ही rajgira डालना है हमको, ज़्यादा नहीं डालना है। ये पॉपअप होगा यानी फूलेगा। तो ये देखिए कढ़ाई अच्छे से गर्म होने के बाद ही डालना है, पहले मत डालिएगा। कढ़ाई थोड़ी सी गर्म हो गई है, उसमें मैंने डाल दिया है और ये फूलेगा तो ये पॉपकॉर्न की तरह फूलता है। तो इसको ढक के हमको बनाना है। ये देखिए मैंने ऊपर से ढक दिया है। तो आप ये प्रोसीजर करते टाइम थोड़ा ध्यान से कीजिएगा। ये देखिए मैंने इसको ढक दिया है और ये रेडी हो चुका है। ये देखिए फूल गया है ये अच्छे से। मैं अब इसको निकाल लूँगी और इसको ध्यान से कीजिएगा और बहुत थोड़ा-थोड़ा हमको डालना है। ये प्रोसीजर आप जब कर रहे हो तो थोड़ा-थोड़ा ही कढ़ाई में डालना है। पूरा मैंने रेडी करके निकाल लिया है। उसके बाद मैं एक कढ़ाई में गुड़ को पिघला लूँगी। तो गुड़ मैंने क्रश करके ले लिया है और जितना rajgira लिया था उतना ही गुड़ लिया है मैंने। तो इसमें पानी नहीं डालेंगे गुड़ में, ऐसे ही इसको पिघलाना है। स्लो गैस पे रखना है, नहीं तो नीचे लग जाएगा गुड़। मैंने 250 ग्राम rajgira लिया था और उतना ही 250 ग्राम ही मैंने गुड़ लिया है। आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा ले लेना। तो ये देखिए गुड़ पिघलने रख लिया था मैंने। इसको 5-7 मिनट लगेंगे, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा पिघलने के लिए। रेसिपी अगर अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। मेरे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में मुझे बताइएगा कि कैसे लगी रेसिपी आपको। तो ये देखिए ये हो चुका है। अब हम इसमें जो हमने राजगिरी रखी थी वो मैं इसमें डाल लेती हूँ। इसमें अच्छे से बबल आने लगे, ये देखिए बबल आने लगे तभी पता लग जाएगा आपको कि ये रेडी है राजगिरी डालने के लिए। तो इसमें मैं डाल दूँगी राजगिरी। अगर बराबर से आपके र-, आप जो बना रहे हो राजगिरी फूली ना हो तो उसको छन्नी से छान के ले लीजिएगा। ये अच्छे से फूल गई थी तो मैंने डाल दी है इसमें और मिला लेना है। गरम गुड़ में ही मिलाना है हमको। पूरा मिलाने के, गैस ऑफ करने के बाद मिलाना है, गैस ऑन मत रखिएगा।
पूरा मिक्स करके मैंने इसको ठंडा होने के लिए रख लिया था। और अगर आपको चाहिए तो आप इसमें सेंगदाना या कोई और ड्राई फ्रूट भी डाल सकते हो, काजू या बादाम, लेकिन मैंने इसमें कुछ डाला नहीं था, ऐसे ही प्लेन बनाए थे। तो ये देखिए अच्छे से मिला लेना है। राजगिरी को भूनते टाइम आप वो प्रोसीजर बहुत ही ध्यान से कीजिएगा, क्योंकि वो पॉपअप होता है तो आप ढक के इसको बनाना, ऐसे मत बनाना। तो ये देखिए मैंने इसको रख लिया था और ज़्यादा ठंडा नहीं करना है, अगर एकदम ज़्यादा ठंडा हो जाए तो बहुत हार्ड हो जाएगा। तो आप हाथ से छू सके उतना रखना है। तो ये थोड़ा हल्का गर्म ही है। अब मैं इसको बना लेती हूँ। लड्डू का शेप अच्छे से बन जाता है, बहुत इजीली बन जाता है, लेकिन थोड़ा सा गर्म रहेगा तभी बनाइएगा। ठंडा होने के बाद ये कड़क हो जाएगा। ये देखिए कितना यम्मी सा बना है। और फटाफट से बनाना है हमको, इसमें टाइम नहीं लगाना है, नहीं तो ये कड़क हो जाएगा। ये देखिए सब लड्डू रेडी हो चुके हैं। मैंने इसको डिश आउट कर लिया है। तो आप कमेंट में मुझे ज़रूर बताइएगा कि कैसे लगी रेसिपी आपको, और एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मैं आपसे मिलती हूँ न्यू रेसिपी के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। Thanks for watching, keep supporting.